एक बड़ी पुरानी कहावत है, कहते हैं अपनी अपनी तान में गधा भी मस्तान। कई बार जो लोग ज़्यादा सोच नहीं पाते हैं वो खुद के मस्ती में चूर रहते हैं और खुद के ही शिकार हो जाते हैं। कुछ वैसा ही हो गया है क्या Brazil के नए नवेले राष्ट्रपति के साथ। ब्रिक्स मीटिंग के बाद जैसे ही वो घर पहुंचे हैं, यानी कि Brazil पहुंचे हैं, उनका पूरा का पूरा सपना टूट गया है। जो खबर उनके लोगों ने उन्हें दी है उसके अनुसार तो पैरों तले जमीन खिसक गई है Brazil के राष्ट्रपति की। और वो सब कुछ किसकी वजह से? China की वजह से। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ world economic forum के चीफ ने क्यों कहा अगला सुपर पावर होने वाला है भारत और तीन देशों के बीच एक बहुत बड़ा गेम होगा। भारत की अर्थव्यवस्था के बारे में भी WEF के चीफ ने क्या कह दिया है, जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। बहुत ही खास खबर है। सबसे पहले बात करें Brazil के नए नवेले प्रेसिडेंट डिसिल्वा, और इनसे पहले जो थे उनको इन्हें हटाने में बहुत ही तिकड़म झेलना पड़ा। एक तरफ थे लूला और दूसरी तरफ थे बोल्सनारो। बोल्सनारो की सोच एकदम अलग है, लूला की सोच एकदम अलग है। लूला जैसे ही इन्होंने कब्जा किया Brazil की सत्ता पर, वैसे ही इनका रुझान सबसे ज्यादा चला गया China के ऊपर। Brazil की Economy को संभालने के लिए इन्होंने China का दामन पकड़ लिया और China का दामन कुछ इस तरीके से पकड़ा, इन्होंने व्यापार भी प्लान कर लिया बड़ा वाला, बहुत बड़ा दाव खेल दिया Brazil ने China के ऊपर। ब्रिक्स की जब मीटिंग हो रही थी ना, तो लूला बहुत खुश नजर आ रहे थे और लूला को ऐसा लग रहा था कि चलो ये जो ब्रिक्स है, ब्रिक्स की अर्थव्यवस्था है, ये दुनिया पर राज करेगी, डॉलर की वैल्यू खत्म हो जाएगी और पश्चिमी दुनिया को बैलेंस करने वाला एक संगठन आ चुका है। ये लूला ही हैं जिन्होंने इसी साल की शुरुआत में एक ट्वीट किया था और इन्होंने बोला था आखिर दुनिया डॉलर में व्यापार ही क्यों करती है, मतलब डॉलर के प्रति इनकी खुंदस साफ-साफ दिखती है। हालांकि डॉलर के प्रति कुछ न कुछ आक्रोश तो कई सारे देशों में है, पर किसी के राष्ट्र अध्यक्ष ने इस तरीके से खुलकर नहीं कहा था। पर Brazil ने कहा, क्योंकि Brazil का ध्यान था कि China एक टॉप के अर्थव्यवस्था में आता है, दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, और Brazil ये सोच रहा था कि ब्रिक्स में तो और भी देश आ रहे हैं जो बड़ी-बड़ी Economy वाले हैं, तो ये जो बड़ी-बड़ी Economy वाले हैं ये हम मिलकर ध्वस्त कर सकते हैं। Brazil और China के बीच व्यापार एक सौ तिहत्तर बिलियन डॉलर का हुआ था 2022 में और Brazil और अमेरिका के बीच व्यापार हुआ था चौरानवे बिलियन डॉलर का। यानी आप समझ सकते हैं कि Brazil किसके साथ ज़्यादा व्यापार करता है। यही वजह है कि Brazil ने सोचा कि चलो हम इसी पर दाव खेलेंगे और पूरी तरीके से Brazil China के साथ मिलकर कई इंडस्ट्री, कई तरह की फैक्ट्री, कई तरह के प्रोजेक्ट को प्लान करने लगा। ब्रिक्स मीटिंग के बाद जैसे ही लूला अपने घर पहुंचे हैं, वैसे ही उनके सेंट्रल बैंक के चीफ और इकोनॉमिस्ट आ चुके हैं और उन्होंने बोला कि देखो देश में प्रेशर बढ़ रहा है और जो हमारे अकाउंट हैं उसमें समस्याएं आ रही है, क्योंकि आपको बजट फिर से बैलेंस करना पड़ेगा। अब Brazil में ये संकट क्यों आने लगा तो आपको बता दें, कहा जा रहा है कि सबसे ज़्यादा असर पड़ रहा है China के डिफ्लेशन का Brazil के ऊपर, क्योंकि Brazil और China के बीच व्यापार बहुत ज़्यादा था और इन्होंने 14% का और भी ज़्यादा इंक्रीमेंट करने का सोचा था। तो 14% धीरे-धीरे बढ़ता है, इसका मतलब लूला का प्लान था कि हम बहुत तेज़ी से आगे बढ़ेंगे। अब आपको लग रहा होगा कि ये इतनी कम समय में लूला क्या कर लेंगे। जी नहीं, लूला China के प्रति समर्पित आज से नहीं है। जब वो पहली बार राष्ट्रपति बने थे 2003 से 2010, तब उन्होंने बहुत ज़्यादा China को रियायतें दी थी Brazilian soya, beef, iron ore खरीदने के लिए। इसके अलावे China के इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट वगैरह बहुत सारी चीज़ों में लूला ने इन्वेस्टमेंट किया था। यानी कहने का अर्थ ये है कि ये प्रेम बहुत पुराना है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं ये कटिंग। पर अब China कुछ इस स्थिति में पहुंच गया है कि हम तो डूबेंगे सनम, तुम्हें भी लेके डूबेंगे। अब इसका असर भी दिख रहा है। Brazil का स्टॉक इंडेक्स ये 4% गिरा है अगस्त महीने में, और जो China की वजह से हो रहा है। China के ऊपर बहुत ज़्यादा निर्भरता इसे लेकर डूब रही है। शी जिनपिंग जब बिजनेस फोरम की मीटिंग हो रही थी ब्रिक्स की, तो उसमें शामिल नहीं हुए, जिसको देखकर ही समझ में आ गया कि Economy से संबंधित कोई प्रश्न न पूछा जाए, इसकी वजह से डर रहे हैं जिनपिंग। अब ये जो ग्राफ देख रहे हैं ये China की ग्रोथ रेट का ग्राफ है, जो बता रहा है कि ये धीरे-धीरे 5 से भी नीचे जा रहा है, जो लूला के लिए सबसे बड़ा टेंशन का कारण बन रहा है। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ world economic forum के चीफ ने तो एकदम से दुनिया को हैरान कर दिया है। कौन से वो तीन देश हैं जिनके बीच एक बड़ा गेम होगा? दरअसल आपको बता दें, जो प्रेसिडेंट हैं world economic forum के borge brende, ये आए हुए थे भारत। इन्होंने यहाँ पर कहा, देखो दुनिया बदल रही है और दुनिया इस तरीके से बदल रही है जिसमें कुछ देश हैं जो सामने आ रहे हैं। सबसे पहले तो भारत। भारत ने जिस तरीके से महामारी के बाद दुनिया की सबसे तेजी से ग्रो करने वाली अर्थव्यवस्था का पद हासिल कर लिया है, वो एकदम से चौंकाने वाला है। अब इनका कहना है कि भारत का डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन और जिस तरीके से भारत डिजिटल तौर पर आगे बढ़ रहा है, इसके अलावे कनेक्टिविटी, ये सारी चीज़ें बदल रही हैं और ये जैसे जैसे बदल रही हैं वैसे वैसे भारत को इसका फायदा भी मिल रहा है। अब इन्होंने कह दिया कि एक नया ऑर्डर बन रहा है दुनिया में और ये जो नया ऑर्डर है, इस नए ऑर्डर में भारत एक ग्लोबल सुपर पावर बनकर सामने आ रहा है। पहली बात तो ये कि बहुत सारे लोग अपने घर में भी हैं जो ये समझते हैं कि ये सारी बातें घर में फैलाई जा रही हैं, लेकिन सच्चाई ये है कि अब बाहर के बड़े-बड़े दिग्गज भी इस बात को स्वीकार करने लगे हैं। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं आर्टिकल जिसमें इन्होंने कहा है तीन ऐसे देश होंगे जो आमने-सामने होंगे, एक है भारत, दूसरा है अमेरिका और तीसरा है चाइना। हालांकि चाइना की स्थिति जिस तरीके की है, बहुत जल्दी वो रेस से बाहर हो जाएगा, ये चीज़ तो साफ दिख रहा है। फिर तब भारत और अमेरिका ये दो देश ही होंगे आमने सामने। इन्होंने इस बात को भी कह दिया कि भारत दुनिया की तीसरी अर्थव्यवस्था बन जाएगा जल्द ही, उसमें ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, कुछ ही सालों के अंदर आप देखेंगे भारत तीसरी अर्थव्यवस्था है। स्क्रीन पर आप इनके न्यूज को देख सकते हैं कि किस तरीके से ये भारत की अर्थव्यवस्था के बारे में कह रहे हैं कि हम बिल्कुल सही ट्रैक पे चल रहे हैं। खैर, इन सब मामले में आपकी क्या राय है कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।